तो गाइज मुझे रिसेंटली खेलने को मिली Skull and Bones एंड उसके लिए मैं कहना चाहूंगा a big thanks to Ubisoft जिन्होंने मुझे दिया इस गेम का early access and I got to play a full six hours of this game. And मेरे पास ऑप्शन थी अपना प्लेटफॉर्म चूज करने के लिए, तो मैंने जो प्लेटफॉर्म चूज किया वो था PlayStation 5। तो जितने भी आप रिकॉर्डिंग देखोगे वो होने वाली है recorded on the PlayStation 5। And by the way जो वर्जन मैंने खेला है वो एक Beta वर्जन था, तो अभी भी काफ़ी डेवलपमेंट चल रही है इस गेम पे। तो जब आप फाइनल गेम सिक्सटीन फेब 2024 को खेलोगे तो वो काफ़ी डिफरेंट हो सकती है इस पर्टिकुलर वर्जन से। तो गाइस Skull and Bones है एक action packed naval warfare game जिसमें आप बनते हो एक pirate जो कमांड करता है एक ship को एंड जाते हो बहुत ही सारे रिस्की एंड डेंजरस एडवेंचर्स पे। एंड इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि मेरा एक्सपीरियंस इस गेम के साथ कैसा रहा है एंड ऑल्सो ये भी बताऊंगा कि मुझे इस गेम में कौन सी चीज़ें पसंद आई एंड कौन सी चीज़ें पसंद नहीं आई है। लेकिन वीडियो के स्टार्टिंग में आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने गाइस इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दो एंड लाइक एंड कॉमेंट तो सबके सब कर दो। तो जैसे ही गेम स्टार्ट होता है आप होते हो ऑलरेडी एक बैटल के बीच में, आपके पास होता है एक काफी अमेजिंग अपग्रेडेड ship जिसको आप कंट्रोल कर रहे होते हो एंड आपको चलाने को मिलता है वो ship एंड आपको बैटल करना होता है एंड आपको बाकी शिप्स को सिंक करना होता है। एंड ये बेसिकली इस गेम का ट्यूटोरियल सेक्शन था जहां पे आपको बेसिक कंट्रोल्स बताए जा रहे थे इस गेम के एंड आपको हर एक इंपॉर्टेंट चीज बताई जाती है, जैसे कि आपको अपना ship कैसे कंट्रोल करना है, आपको दूसरे एनिमीज को अटैक कैसे करना है, अपना आपको डिफेंड कैसे करना है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। उसके बाद हो जाता है हमारा ship सिंक एंड आप आ जाते हो कैरेक्टर क्रिएशन मेन्यू पे। अब यहाँ पे करते हो आप अपना कैरेक्टर क्रिएट एंड आप मेल फीमेल कोई भी कैरेक्टर चूज कर सकते हो। उसके बाद कुछ कस्टमाइजेशन कर सकते हो हेयर कलर एक्सेट्रा के साथ। कैरेक्टर क्रिएट करने के बाद आपको इस गेम की थोड़ी सी स्टोरी समझ आने लगेगी क्योंकि आपको कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स पूरे करने होंगे एंड आप थोड़ी सी एक्सप्लोरेशन कर पाओगे। अब इस एक्सप्लोरेशन के दौरान मुझे पता लगा कि इस गेम में एक्चुअली काफी सारे एलिमेंट्स हैं जो आपको बिजी रखेंगे एंड इस गेम में आपको बहुत सारे रिसोर्सेज कॉन्स्टेंटली गैदर करने पड़ेंगे अपनी बोट को अपग्रेड करने के लिए एंड आगे लेवल अप करने के लिए। ऑल्सो आपको कॉन्स्टेंटली कॉन्ट्रैक्ट्स मिलते रहते हैं तो आपके पास हमेशा कोई ना कोई एक्टिविटी होती ही है अंडरटेक करने के लिए एंड आपका खुद से मन भी करेगा इन कॉन्ट्रैक्ट्स को अंडरटेक करने का for a very simple reason कि आपको इन कॉन्ट्रैक्ट से रिसोर्सेज मिलते हैं। आप उन रिसोर्सेज का यूज करके आप अलग अलग कस्टमाइजेशंस कर सकते हो अपने ship में एंड अपग्रेड कर सकते हो अपने ship को। एंड अपने ship को कॉन्स्टेंटली अपग्रेड करना one of the most important and satisfying element है इस गेम का। उसके साथ ही मैं आपको ये भी बता दूं कि यार जब मैं ये गेम खेल रहा था Beta टेस्टिंग में तो मुझे कॉन्स्टेंटली ऑनलाइन रहना था इस गेम में एंड फ्रैंकली मुझे नहीं पता कि इस गेम में एक ऑफलाइन मोड भी आने वाला है या नहीं आने वाला है। तो जब मैं ये गेम खेल रहा था तो मुझे दूसरे प्लेयर्स कॉन्स्टेंटली दिख रहे थे एंड आप उनके साथ सॉर्ट ऑफ इंटरैक्ट कर सकते हो। ऑल्सो यार अगर आपको कोई कॉन्ट्रैक्ट बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है तो आप हमेशा दूसरे ऑनलाइन प्लेयर्स को कॉल कर सकते हो हेल्प के लिए एंड मैंने ये एक बार ट्राई किया था and yes people do respond to it.
अब बात करते हैं उन चीज़ों के बारे में जो मुझे इस गेम के बारे में बहुत पसंद आई हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे ग्राफिक्स एंड विजुअल्स के बारे में। तो जो इंटायर वर्ल्ड इन्होंने बिल्ड किया है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स है उसमें। जो ग्राफिक्स है for most of the part काफ़ी ज़्यादा क्लीन एंड काफ़ी अच्छे एंड रियलिस्टिक लगते हैं। उसके साथ ही जब आप अपने ship में होते हो तो आप हर एक दूसरे एनपीसी को देख सकते हो वो क्या कर रहे हैं, एंड जैसे जैसे आप उनको एक्शन करने को बोलते हो तो आप देखते हो कि वो पूरी बोट में इधर उधर भाग रहे होते हैं वो पर्टिकुलर एक्शन करने के लिए। और तो मैं एक चीज़ पॉइंट आउट करना चाहूँगा कि मुझे काफ़ी बार टेक्सचर्स लेट लोड होते हुए दिखे एंड थोड़ा थोड़ा टेक्सचर पॉप इन भी दिखा है, बट क्योंकि ये Beta वर्जन है तो इस चीज़ को एक्सक्यूज फिलहाल किया जा सकता है। अगली चीज़ जो मुझे बहुत पसंद आई है वो है ship कस्टमाइजेशन। इस गेम में आप अपने ship का हर एक एस्पेक्ट कस्टमाइज कर सकते हो एंड कस्टमाइजेशन में दोनों ही चीज़ें इंक्लूडेड है, कॉस्मेटिक इफेक्ट्स भी, यानी आपका ship कैसा दिखता है वो तो आप कंट्रोल कर ही सकते हो, लेकिन उसके साथ साथ आप काफ़ी सारी मीनिंगफुल अपग्रेड भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपको कितनी कैनन्स लगानी है, राइट साइड पे लगानी है, लेफ्ट साइड पे लगानी है, फ्रंट में लगानी है। एंड ये जो अपग्रेड्स हैं, खास तौर पे जो इन्वेंट्री मैनेजमेंट वाले अपग्रेड्स हैं, वो बहुत ज़्यादा मीनिंगफुल है एंड वो गेम प्ले में एक्चुअल इंपैक्ट लेके आते हैं। तो जब भी आप अपने ship को अपग्रेड करोगे वो एक मीनिंगफुल अपग्रेड होगा एंड आपको रियल टाइम गेम प्ले में वो अपग्रेड बहुत काम आएंगे। अगली चीज़ जो मुझे इस गेम के बारे में पसंद आई है वो है इस गेम के इंटेंस बैटल्स। इसमें आपको एक्चुअली थोड़ी सी Strategy लगानी पड़ेगी अपने एनिमीज को हराने के लिए एंड अपने आप को डिफेंड करने के लिए भी एक प्रॉपर Strategy सोचनी पड़ेगी, क्योंकि इस गेम में एक्चुअली वो बैटल हारने का कॉन्सिक्वेंस है आपकी सारी लूट गायब हो जाएगी अगर आपका ship सिंक हो जाता है। इन शॉर्ट जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो ये है कि इस गेम में अटैक करना बहुत आसान है, लेकिन अपने आप को डिफेंड कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है। अब बात करते हैं इस गेम के उन एस्पेक्ट्स के बारे में जो मुझे पसंद नहीं आए हैं। तो सबसे पहली चीज जो मुझे पसंद नहीं आई है वो है ग्राइंडिंग। इस गेम में रिसोर्सेज के लिए आपको बहुत ज्यादा ग्राइंड करना पड़ेगा एंड रिसोर्सेज कलेक्ट करने की जो एक्टिविटी है वो अपने में कुछ खास फन है नहीं। अब रिसोर्सेज कलेक्ट करने के लिए आपको उस रिसोर्स को मैप में ढूंढना है, फिर उस लोकेशन पे जाना है एंड उस लोकेशन पे जैसे आप रिसोर्स कलेक्ट करना स्टार्ट करोगे एक छोटी सी मिनी गेम स्टार्ट हो जाएगी एंड यही मिनी गेम आपको हर बार हर एक रिसोर्स को कलेक्ट करने के लिए खेलनी पड़ेगी एंड ऑफकोर्स ये थोड़े टाइम बाद बहुत ज्यादा रिपेटिटिव लगने लग जाती है। एंड रिसोर्सेज को गैदर करना बहुत इंपॉर्टेंट है आपके ship के अपग्रेड्स के लिए एंड खुद का लेवल अप करने के लिए, तो आपको ये मिनी गेम खेलनी पड़ेगी, आप इसको स्किप नहीं कर सकते हो। तो आई होप फाइनल वर्जन में या तो इस मिनी गेम को चेंज कर दिया जाए या फिर जो ये रिसोर्सेज गैदरिंग की एक्टिविटी है उसको थोड़ा फन बना दिया जाए। अगली चीज जो मुझे इस गेम के बारे में पसंद नहीं आई है वो है lack of personality and story. तो सबसे पहली चीज तो हमारे कैरेक्टर के कोई डायलॉग्स ही नहीं है, हमारे कैरेक्टर की कोई वॉइस ही नहीं है एंड मुझे बहुत इरिटेटिंग लगता है जब मेरा कैरेक्टर कुछ बोलता ही नहीं है स्क्रीन पे। एंड क्योंकि हमारा कैरेक्टर कुछ बोलता नहीं है एंड उसकी कुछ खास बैक स्टोरी भी नहीं बताई इन्होंने, तो उस कैरेक्टर से रिलेट कर पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। उसके साथ ही कुछ क्लियर मोटिव नहीं होता है कि हम इस गेम में जो कर रहे हैं वो कर क्यों रहे हैं। एंड किसी भी वीडियो गेम में मुझे फील होता है कि कोई मोटिव होना, एक फाइनल गोल होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ऐसा हो सकता है कि इस Beta वर्जन में इन्होंने पूरी स्टोरी डिस्क्लोज नहीं किया एंड फाइनल वर्जन में एक फुल फ्लेजेड स्टोरी देखने को मिलेगी हमें। बट येस, मुझे कॉन्स्टेंटली एक लैक ऑफ मोटिव फील हुआ एंड मुझे समझ नहीं आ रहा था कि जो भी चीज़ें मैं कर रहा हूँ वो इनफैक्ट कर क्यों रहा हूँ। तो बस गाइस Skull and Bones के Beta वर्जन के बारे में मेरा यही ओवरव्यू था। आई रियली होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को तो प्लीज कर दो and guys like and comment सबके सब कर दो। तो बस आज के वीडियो के लिए गाइस रखते हैं इतना ही। Thanks a lot for watching this video guys and I will see you in the next one.